आज हम बनाएंगे सुबह की भागती दौड़ में बिल्कुल इजी नाश्ता और उसके साथ ये यम्मी सी चटनी जो मिनटों में तैयार हो जाती है। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sarika Swad Kitchen में। तो चलिए ये इजी सा नाश्ता बनाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ की नॉर्मल प्याज और इसे मैं इस तरीके से कट कर लूँगी बारीक बारीक, ये देखिए। तो इसी तरीके से हम पूरी कट कर लेंगे। तो ये देखिए पूरी कट हो चुकी है और एक बर्तन ले लेंगे और उसमें सारी प्याज को हम डाल देंगे और इसमें हमने दो क-, हरी मिर्चें और थोड़ी सी हरी धनिया, साथ ही साथ अब हमने यहाँ पर लिया है एक कप मीडियम साइज़ का चावल का आटा जो मैंने घर में ही मिक्सी में पीस लिया है और उसमें अब मैंने डाला है नमक, स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर डाला है एक चम्मच बेकिंग सोडा और अब हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और एक थिन इसका पेस्ट बना लेंगे। देखिए हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सारी चीज़ों को। तो अच्छे से इसे मिक्स करके हम पाँच दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। और ये देखिए पाँच दस मिनट के बाद तो यहाँ पर मैंने दो शिमला मिर्च डाला है। आप और हरी सब्जियाँ डालना चाहते हैं तो इसमें डाल सकते हैं। और ये देखिए कितना थिन घोल तैयार हो चुका है, हमें इतना ही चाहिए है। तो अब चलिए हम इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें एक चम्मच करीब तेल डाल दिया है। देखिए इस तरीके से हम अच्छे से फैला लेंगे, ये देखिए, और अच्छा से गर्म कर लेंगे। और इस तरीके से ये देखिए हम अभी इस चावल के घोल को इस तरीके से इसमें डालेंगे। हमें एक साथ भर के नहीं डालना है ये कि ये अच्छे से सूखता हुआ जाए, मतलब पकता हुआ जाए। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसे शेप दे देंगे। जैसे हम चीला वगैरह बनाते हैं उसी तरीके से हमें इसे बनाना है। तो ये देखिए ये अच्छे से पकना स्टार्ट हो चुका है। तो ये देखिए साइड साइड में अच्छे से पक रहा है। हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे इसमें, ये देखिए। और जब भी ये बनाएं chawal ka chilla तो बिल्कुल आप नॉन स्टिक पैन यूज़ करें जिससे ये चिपकेगा नहीं। और इस तरीके से ये देखिए आराम से निकल गया और इसे पलट कर मैं अच्छे से पका लूँगी। तो ये देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये देखिए दोनों तरफ से ये देखिए बढ़िया तरीके से सिक चुका है। ये देखिए बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए अब उसी पैन में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और मैंने यहाँ पर थोड़ी सी मूंगफलियाँ ली हैं चटनी बनाने के लिए। तो ये देखिए, बढ़िया तरीके की चटनी तैयार करेंगे हम सिर्फ मूंगफली से। तो ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है, अब हम इसे निकाल लेंगे। तो ये जार में मैंने फ्राई की हुई मूंगफलियाँ डाली हैं, इसे थोड़ा सा ठंडा करने के बाद, और इसमें हरी धनिया ऐड की है, दो हरी मिर्ची ऐड की है और थोड़ा सा नमक डाला है इसमें और थोड़ा सा पानी डालकर अब हम इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए हमारी चटनी अच्छे से तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें छोंका लगाएंगे। तो मैंने यहाँ जो चौका पैन लिया है उसमें तेल डालकर इसमें सरसों के दाने डाल दिए हैं और उसके साथ दो ड्राई रेड चिली डाली है और ये अच्छे से पक गया है। तब हम इसमें डाल देंगे चटनी के ऊपर। तो ये देखिए ये हमारी चटनी बिल्कुल तैयार हो चुकी है और ये देखिए मूंगफली की चटनी अब हम सर्व करेंगे। तो ये देखिए हमारे चावल के चीले और चटनी को बिल्कुल रेडी हो चुका है। और ये देखिए मैं आपको बता रही हूँ कट करके, देखिए कितना सॉफ्ट बना है। और ये देखिए चटनी के साथ खाइए, बिल्कुल टेस्टी और यम्मी। तो बिल्कुल ट्राई करें एक बार ये रेसिपी, अपनी फैमिली फ्रेंड्स सबको खिलाएं और कमेंट्स करके मुझे बताइए कि ये इजी सा बन जाने वाला नाश्ता आपको कैसा लगा। Thank you, keep watching.